नमस्कार, मैं हूं जैनिश मिश्री और आपका स्वागत है Public Asia News में। अब वक्त है uttar pradesh की बड़ी खबरों से आपको रूबरू कराने का। पहली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, हाथरस जनपद के थाना सिकंदरा राव क्षेत्र के गांव रत्ती भानपुर में आयोजित भोले बाबा के सत्संग में अचानक भगदड़ मच गई। भगदड़ में अब तक 124 लोगों की मौत हो गई है। मृतकों में कई महिलाएं और बच्चे भी शामिल हैं। बुधवार को मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने हाथरस की दुर्भाग्यपूर्ण दुर्घटना में घायल हुए लोगों से बागला संयुक्त चिकित्सालय में भेंट कर उनका कुशल क्षेम जाना। चिकित्सकों से उनके उपचार के संबंध में जानकारी भी हासिल की। मुख्यमंत्री ने कुशल डॉक्टरों के नेतृत्व में सभी का समुचित उपचार शीर्ष प्राथमिकता पर किए जाने के निर्देश भी दिए। उन्होंने कहा कि इस कठिन वक्त में राज्य सरकार पूरी तत्परता और संवेदनशीलता के साथ पीड़ितों और उनके परिवार के साथ खड़ी है। उन्होंने सभी घायलों की शीघ्र स्वास्थ्य लाभ की कामना भी की। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, हाथरस जिले के सिकंदरा राव में सत्संग में भगदड़ मच गई। इसमें पैरों से कुचलकर बच्चे, महिलाओं समेत करीब 124 लोगों की दर्दनाक मौत हो गई। इस घटना के बाद सत्संग करके पहुंचे भोले बाबा उर्फ नारायण साकार हरि मौके से निकल गए। इसके बाद वो मंगलवार की शाम को ही मैनपुरी आश्रम पहुंच गए। यहां पर अनुयायियों के साथ मौजूद हैं। जानकारी मिलने के बाद रात से ही पुलिस भोले बाबा से संपर्क करने की कोशिश कर रही है, लेकिन बाबा किसी से नहीं मिल रहे। वो आश्रम के अंदर मौजूद हैं। आश्रम में बड़ी संख्या में अनुयायियों के होने की भी पुलिस को आशंका है। पुलिस ने आश्रम के पास घेरा बना दिया है। दमकल की गाड़ी भी खड़ी की गई है। पुलिस किसी भी स्थिति से निपटने के लिए एकदम तैयार है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, मंगलवार को लोकसभा में सत्ता पक्ष और विपक्ष के बीच तीखे वार पलटवार देखने को मिले, जहां सपा के अध्यक्ष अखिलेश यादव ने बीजेपी और पीएम मोदी की सरकार पर कई मुद्दों को लेकर तीखे हमले किए। इस बीच कई बार उनका शायराना अंदाज भी दिखाई दिया। वहीं सदन के नेता पीएम मोदी ने भी इसका करारा जवाब दिया। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर धन्यवाद प्रस्ताव रखते हुए पीएम मोदी सबसे ज्यादा राहुल गांधी और अखिलेश यादव पर ही हमलावर दिखाई दिए। पीएम मोदी ने अपने भाषण में सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव का नाम लेते हुए कहा, तुलसीदास की चौपाई पढ़ते हुए निशाना साधा। प्रधानमंत्री ने कहा कि झुटई लेना झुटई देना, झुटई भोजन झूठ चबेना, यानी कुछ लोग सिर्फ झूठ ही लेते हैं और झूठ ही देते हैं। यही नहीं, वो झूठ का भोजन और उनका चबेना भी झूठा ही होता है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, लखनऊ के चौक इलाके में बुधवार सुबह एक छात्रा पर एक युवक ने एसिड फेंक दिया। उसको बचाने के फेर में उसका मौसेरा भाई भी चपेट में आ गया।
दोनों झुलस गए। दोनों को ट्रॉमा सेंटर में भर्ती कराया गया। व्यापार मंडल के एक पदाधिकारी की 22 वर्षीय बेटी बुधवार सुबह 8 बजे लोहिया पार्क के पास मौसेरे भाई के साथ खड़ी थी। इसी बीच एक युवक उसके पास पहुंचा और कुछ बातचीत की। युवक वहां से चला गया और चंद मिनटों बाद वापस लौटकर उस पर एसिड फेंक दिया। जैसे ही एसिड फेंका उसका भाई आगे आ गया, जिससे उस पर भी एसिड पड़ गया। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दें, तकरीबन 50 साल बाद दीवानी कचहरी में एक बार फिर कानून की किताबों में ताक झांक होने लगी है। अधिवक्ताओं के टेबल पर नजर दौड़ाएं तो कानून की दो तरह की किताबें नजर आती हैं, एक नए तो एक पुराने कानून वाली। साथ ही नजर आते हैं इन किताबों पर नजर जमाए अधिवक्ता। मंगलवार को कचहरी में दिन भर नए और पुराने कानून की गूंज ही सुनाई देती रही। वरिष्ठ अधिवक्ताओं की माने तो 1973 में नए कानून के लागू होने के बाद भी ऐसी ही हालत थी। हर तख्ते पर दो दो किताबें, वारदात को लेकर दो तरह की धाराओं का जिक्र, घटना कब की है, दस्तावेज तैयार करने में पीड़ित से सवाल जवाब, वारदात की जो धाराएं जुबान पर रहती थी, अब उसके लिए कानून के जानकारों को कानून की किताब का सहारा लेना पड़ रहा है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।